मैं हूं अल्फी और आप देख रहे हैं Tatkal news live. 196 Oscar award हो चुके हैं। इस साल सबसे ज़्यादा अवार्ड ओपनहेमर ने जीते। इसमें बेस्ट पिक्चर, बेस्ट डायरेक्टर और बेस्ट एक्टर के अवार्ड भी शामिल रहे। इस अवार्ड नाइट में कई सारे हाइलाइट्स और कई फनी मोमेंट भी थे, जिनमें से एक था जॉन सीना का स्टेज पर बिना कपड़ों के आ जाना। दरअसल हुआ यूं कि होस्ट जिमी किमेल ने बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइनर कैटेगरी में अवार्ड बांटने की अनाउंसमेंट की। इसके लिए जॉन सीना को स्टेज पर बुलाया गया। वो पहले स्टेज के पीछे से झांके, इसके बाद बिना कपड़ों के स्टेज पर जा पहुंचे। उनके हाथ में विनर के नाम वाला लिफाफा था, जिससे उन्होंने अपने प्राइवेट पार्ट को ढक रखा था। स्टेज पर पहुंचते ही जॉन सीना ने कहा, कॉस्ट्यूम बहुत ज़रूरी है, शायद सबसे ज़्यादा ज़रूरी। इसके बाद होस्ट जिमी स्टेज पर आते हैं, जिनसे बचने के लिए जॉन सीना खुद को एक पर्दे में लपेटकर बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइनर के विनर अनाउंसमेंट कर देते हैं। दरअसल अपने इस कृत्य से जॉन सीना 1974 में हुई एक घटना को ट्रिब्यूट दे रहे थे। 1974 की ऑस्कर सेरेमनी में एक ऐसी ही फनी मोमेंट हुआ था, जब स्टेज पर एक नंगा व्यक्ति दौड़कर निकल गया था। जब host David Niven British American actress Elizabeth का जिक्र कर रहे थे, तभी उनके पीछे से बिना कपड़े पहने एक शख्स दौड़ने लगा था। 1974 में हुई इस घटना को 2024 में 15 इयर्स पूरे हो चुके हैं, इसीलिए उन्हें ट्रिब्यूट देने के लिए जॉन सीना ने ऐसा किया। हालांकि जॉन सीना स्टेज पर नंगे नहीं आए थे। उन्होंने अपने शरीर के पिछले हिस्से पर स्किन कलर की शीट लगाई हुई थी, जिससे उनके प्राइवेट पार्ट्स ढके हुए थे। अब उनकी ये तस्वीर सोशल मीडिया पर धूम मचा रही है।